तो हेलो दोस्तों, फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आप देख रहे हैं हमारा pathlabs चैनल, मेरा नाम है मनीष कुमार। तो दोस्तों ये हमारा चैनल है जिस पे कि Blood test से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस हैं। आपको किसी भी test के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारी वीडियोस जो है देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि cbc test की जो रिपोर्ट्स है उसको कैसे आप रीड करेंगे, यानी कि जब आपने test कराया है, आपके डॉक्टर ने आपको एडवाइज़ किया है cbc test, तो उसकी जो रिपोर्ट्स है आप उसको खुद से कैसे चेक करेंगे कि आपकी जो रिपोर्ट है वो नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो के जो नोटिफिकेशन है आप तक आ सकें, नई नई जो भी वीडियो आती हैं तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले और आप उसको देखें तो आपको जो है उस जो भी test के बारे में या किसी भी चीज़ के किसी भी टॉपिक के बारे में हमने कोई भी वीडियो डाला है तो आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। अपने दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं cbc test जो है कंप्लीट Blood काउंट, आपके डॉक्टर ने एडवाइज़ किया है। तो ये जो test है ये कॉमनली किसी भी डिजीज़ है, कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो मेनली test है कि ये डॉक्टर सभी हैं जो है cbc test ज़रूर कराते हैं, क्योंकि ये इन्फेक्शन <clears throat> हो जाता है पेशेंट को तो उसको चेक करने के लिए जैसे टीएलसी वगैरह इंक्रीज़ हो गए हैं तो प्लेटलेट्स चेक करने के लिए, हीमोग्लोबिन चेक करने के लिए, तो ये test जो है रूटीन में सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि हर test के साथ आपको cbc test ज़रूर मिलेगा, आपका डॉक्टर एडवाइज़ करेगा कि cbc test आपको ज़रूर करना। तो ये हमारे पास एक डमी रिपोर्ट है, किसी पेशेंट का है, तो उसी के बिहाफ पे हम आपको थोड़ा सा बताएंगे कि आपको जो है अपनी रिपोर्ट खुद से कैसे चेक करनी है। तो देखिए, जब भी आप कभी भी रिपोर्ट कहीं पे भी कलेक्ट करने जाते हैं, ये हम अपना लाल pathlabs का बता रहे हैं, तो आप रिपोर्टिंग स्टेटस एक बार चेक कर लीजिए। आपकी रिपोर्ट्स जब आपके हाथ में आई है तो ये चेक कर लीजिए, यहाँ पे फाइनल लिखा हुआ है। कई बार क्या होता है कि हम दो तीन test कराते हैं तो आपको जो है इंटरिम रिपोर्ट मिल जाती है, यानी कि आधी रिपोर्ट मिलती है, और वही लेके आप डॉक्टर के पास पहुँच जाते हैं। फिर आपको प्रॉब्लम्स जो होती हैं कि डॉक्टर बोलता है कि कंप्लीट test नहीं कराया आपने, तो ये चेक कर लीजिए आप, फाइनल रिपोर्ट आपकी आ गई। अगर आपकी रिपोर्ट कंप्लीट है तो यहाँ पे जो है फाइनल इसमें लिखा हुआ मिलेगा, तो आपकी रिपोर्ट जो है कंप्लीट है। तो देखिए, cbc में जो कंपोनेंट्स होते हैं वो सारे इसमें लिखे हुए हैं, जैसे कि हीमोग्लोबिन है फर्स्ट, कि हीमोग्लोबिन आप कैसे चेक करेंगे, तो पीछे एक बायो रेफरेंस रेंज जिसको बोलते हैं कि एक ये रेंज होती है, ये जो है एज के हिसाब से होती है। ये जो रेंज है एज जिसमें मेल फीमेल अलग-अलग होती हैं, जैसे कि फीमेल का जो रेफरेंस रेंज है वो अलग मिलेगा, अडल्ट का अलग मिलेगा और बच्चों का जो किड्स का है वो अलग मिलेगा। तो हीमोग्लोबिन देखिए, अभी ये मेल पेशेंट है तो इनका जो है 15.7, अभी नॉर्मल रेंज क्या है थर्टीन टू सेवनटीन, यानी कि तेरह से सत्रह हीमोग्लोबिन होना चाहिए और इनका आया हुआ है पंद्रह पॉइंट सात, यानी कि ये जो हीमोग्लोबिन है इनका नॉर्मल है। तो इसी तरह आप सारी चीज़ें इसमें चेक कर सकते हैं, जैसे कि पीसीवी है, इसमें पचास आया हुआ है तो चालीस से पचास ये नॉर्मल है। जो ये आपको मैं काउंट्स बता रहा हूँ, जैसे पीसीवी हो गया, आरबीसी हो गया, एमसीवी हो गया, एमसीएच हो गया और एमसीएचसी हो गया, रेड जो आरडीडब्ल्यू हो गया, यहाँ तक जो भी ये सेल्स थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ये सबके ही चलते हैं। काउंट्स कभी थोड़ा सा ऊपर अप हो गया, कभी डाउन हो गया, तो इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये जो है नॉर्मल कैटेगरी में ही आते हैं। मेन जो है इसमें हीमोग्लोबिन मैंने आपको बताया वो नॉर्मल है या एबनो जो मतलब कम है या ज़्यादा है, तो उसके बारे में आपको डॉक्टर से एडवाइस ज़रूर लेनी है। अब मेन इसमें चीज़ है टीएलसी, जो सबसे ज़्यादा चेक किया जाता है कि टीएलसी क्या आ रहा है। ये जो है जिसको वाइट ब्लड सेल्स भी बोलते हैं वही है टीएलसी। इसमें इनका आया हुआ है फाइव पॉइंट नाइन टू, यानी कि पाँच हज़ार नौ सौ बीस, और जो नॉर्मल रेंज है वो है चार हज़-, चार हज़ार से दस हज़ार। काफ़ी जगह आपको पॉइंट में मिलेगा, काफ़ी जगह आपको जो है नंबर में मिलेगा, जैसे चार आपका टी एल सी चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार ऐसे आया हुआ है। तो ये सेम है, बस थोड़ा सा इसमें यूनिट का फ़र्क दिया हुआ है। तो ये टी एल सी है, आप इनका चेक कर सकते हैं, ये नॉर्मल है अभी। आगे चलते हैं डी एल सी। डी एल सी में भी एबनॉर्मलिटी चलती रहती है, अगर टी एल सी एबनॉर्मल आता है तो डी एल सी भी थोड़ा बहुत अप डाउन आ जाता है। एब्सोल्यूट जो काउंट्स दिए हुए हैं वो भी ऊपर नीचे टीएलसी के हिसाब से ही थोड़ा बहुत। इसमें ज़्यादातर पैरामीटर्स एक्चुअली मशीन क्या करती है कि ज़्यादातर पैरामीटर्स जो है रिकाउंटिंग करते हैं, यानी कि कैलकुलेशन से आते हैं। जैसे हीमोग्लोबिन, आरबीसी, जो एचसीटी है, इनकी कैलकुलेशन से, टीएलसी की कैलकुलेशन से काफ़ी सारे पैरामीटर्स निकलते हैं। इसके बाद हमारा मेन आता है प्लेटलेट्स। इसमें ये प्लेटलेट्स भी मेन है। प्लेटलेट्स आपको चेक करना है, जो आपका प्लेटलेट्स काउंट्स है वो कितना आया हुआ है, तो वन एट नाइन यानी कि एक लाख नब्बे हज़ार के आसपास है। डेढ़ लाख से चार लाख दस हज़ार जो एडल्ट का रेफरेंस रेंज दिया है उसके हिसाब से ये अभी नॉर्मल है। अगर इसमें डाउन जाता है तो वो वैसे भी हाईलाइट हो जाएगा। जैसे कि इसमें एक एबनॉर्मलिटी दिखा रहा है M C H C thirty one point four zero, यानी कि thirty one point five zero से लेकर thirty four point five zero तक नॉर्मल है, तो thirty one point four zero ये एबनॉर्मल आ गया, इस वजह से ये थोड़ा सा हाईलाइट आपको शो हो रहा है। तो इसमें एम पी वी जो दिया हुआ है बारह है, जो नॉर्मल रेंज है इसकी, उसके बीच में ही है। अभी इसमें हम ने जो सारी चीज़ें देखी, अभी ये तो था सी बी सी, इसके साथ कई बार क्या होता है हीमोग्राम, तो हीमोग्राम का भी मैं आपको साथ साथ में बता देता हूँ। ये सारे पैरामीटर्स हीमोग्राम में भी आते हैं, बस एक एडिशनल test होता है जो ई एस आर जिसको हम बोलते हैं। ई एस आर इसमें एडिशनल हो जाएगा जो हीमोग्राम में काउंट होगा। हीमोग्राम में जो है ईएसआर के साथ आता है। कई जगह क्या है कि हीमोग्राम के साथ साथ Blood पिक्चर भी दे देते हैं, जिसको पीएस बोलते हैं, वो भी दे देते हैं, लेकिन ज़्यादातर तो बस ईएसआर ही उसमें इंक्लूड किया जाता है। तो ईएसआर का भी आप ऐसे ही दे सकते हैं। पीछे जो है बायो रेफरेंस रेंज दी हुई है तो उसके बीच में है या नहीं। तो आपको इस जैसे मैंने आपको बताया, आपको सीबीसी की जो रिपोर्ट्स है वो देखना अच्छे से आ गया होगा। इस तरह से आपको ये जो है चेक करनी है रिपोर्ट्स। आगे आगे काफ़ी सारी वीडियोस आपको मिलेंगी जिसमें काफ़ी सारी नॉलेज आपकी बढ़ने वाली है। तो वीडियो जो है आप अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।